खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए पिछले पात सालों में संसद में कई एहम वाक्य हुए इस दौरान कौन से मुद्दे संसद में छाए रहे कौन से बयान चर्चित हुए और कौन सी हस्तियों ने सुर्खियां बटोरी इन सभी लम्हों को समीटे हमारा ये शो देखिए सोलवी लोकसभा की सोला कहानिया संसद में मोधी का आगाज भी यादगार रहा 20 मई 2014 को बीजेपी संसदी दल और सहयोगी दलों की बैठक में शामिल होने के लिए जब पियम मोधी संसद पहुँचे तो उन्होंने संसद भवन की जमीन पर जुक कर प्रणाम किया जैसे श्रधालू पवित्र मंदर में करते हैं संसद भवन के इतिहास में उन्होंने ऐसा करके सभी सांसदों के लिए उदाहरण पेश किया बैठक में नरेंद्र मोधी को सर्व सम्मती से बीजेपी और एंडिये का नेता चुना गया था क्या मा की सेवा कभी कुर्पा हो सकती हैं ये तस्वीरी सोलवी लोग सभा से ठीक पहले की है बीजेपी और एंडिये के घटक गलों की बैठक में बोलते हुए मोधी के आँखों में आसू आ गये थे मोधी ने जीत कश्रे बीजेपी कारेकरताओं को दिया संसत के सेंट्रल हॉल में पूर्थ धानमंत्री अटल बिहारी बाचपई का पोर्ट्रिट लगाये गया इस दौरान पिये मोधी अटल बिहारी को याद करते हुए भावुक हो गए और उन्हें पिता तुल्ली बताया सुलहवी लोकसभा का वोद्रिश लंबे समय तक याद रखा जाएगा जब आविश्वास प्रस्ताओं पर अपने भाशड के बाद कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी साधन में पियमोधी की सीर्ट तक जा पहुँचे और फिर उन्हें उटने का इशारा किया जब मोधी ने राहुल से वज़ा पूछी तो राहुल ने बिना कुछ बोले उन्हें गले लगा लिया हलकि बाद में पियमोधी ने राहुल गांधी को पास बुला कर उनकी पीट थप थपाई मोधी को गले लगा कर राहुल अपनी सीट पर बैठे ही थे कि उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया जिससे वो विरोधियों के निशाने पर आ गए मोधी को गले लगाने के बाद राहुल ने अपनी सीट के बगल में बैठ जोते रादिफिस सिंध्या को देखते हुए आख मारी जिसके बाद विरोधी नेताओं ने राहुल पर हमला बोल दिया और संसद में उनके इस आचरर पर सवाल खड़े किये गए इसके बाद राफेल पर बहस के दोरान भी राहुल के आख मारने की तस्वीर सामने आई थी बहुमत से सत्ता में आई मोधी सरकार का दबदबा संसद में दिखाई दिया यही वज़ा है कि पिछले साल जुलाई में मोधी सरकार के खिलाफ लाए गए अविश्वास प्रस्ताव पर विपक्ष को मुह की खानी पड़ी अविश्वास प्रस्ताव पर मत विभाजन में कुल 451 सदस्यों ने हिस्सा लिया जिसमें अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में 126 जबकि विरोध में 325 वोट पड़े टीडीपी ने आंध्र को विशेश राजी का दर्जा देने के मांग को लेकर एंडिये से अलग होने के बाद ये अविश्वास प्रस्ताव पेश किया था गुड्स और सर्विसेस टैक्स मोदी सरकार की ओर से लाई गई बहुत महत्वपूर्द करवेवस्था है जिसे सरकार और कई अर्थ शास्त्रियों ने आजाधी के बाद सबसे बड़ा आर्थिक सुधार बताया 30 जून की आधी रात संसत के सेंट्रल हॉल में विशेश सत्र बुलाकर मोदी सरकार ने देश में GST लागू कर दिया था कॉंग्रेस सद्धेक्ष राहुल गांधी इसे गवबर सिंग टैक्स बना कर इस पर सवाल उठाते आ रही है तीन तलाक का मुद्दा भी सोलहवी लोकसभा में चाया रहा अगस 2017 में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद मोदी सरकार ने तीन तलाक के खिलाफ कानून बनाने का एलान किया बिल के कुछ बिंदूओं पर विपक्ष के विरोध के बीच लोकसभा में 28 दिसंबर 2017 को तीन तलाक बिल पास किया गया जिसमें तीन तलाक को अपराधिक माना गया हालके विपक्ष के विरोध के चलते अब तक राजिसभा से ये बिल पास नहीं हो सका है लोकसभा चुनाओं से ठीक पहले मोधी सरकार ने मास्टर स्ट्रोक चलते हुए सवर्ण गरीबों के लिए 10 पीजदी आरक्षर का एलान कर दिया जिसके तहट सामान निवर्ग के आर्थिक तौर पर पिछड़े सवर्णों को आरक्षर के विवस्ता की गई सवर्ण आरक्षर के एलान के मोधी सरकार के कदम का विरोध कॉंग्रिस जैसे विरोधी पार्टिया भी नहीं कर सके देश के कई राजियों ने सवर्ण आरक्षर का कानून प्रदेश में लागू कर दिया है मोधी सरकार पर कई बार विपक्षी पार्टियों ने सामप्रदाइक्ता क्या रोप लगाए जिसका जवाब देते हुए मोधी ने लोगसभा में कहा कि मेरी सरकार का एक ही धर्म है भारत सबसे पहले मोदी ने संसर में कहा कि किसी को भी धर्म के आधार पर भेद धाव करने या कानून को अपने हाथ मे लेने का अधिकार नहीं है देश सम्विधान के दाइरे में चलेगा और ये मेरी जिम्मेदारी है कि सरकार किस तरह से चले संप्रवधाय के आधार पर किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन करने का अधिकार नहीं होता है मेरी सरकार का मेरी सरकार का एकी दर्म है मेरी सरकार का एकी दर्म है इंडिया फर्स्ट लोग सभा में पिछले पात साल में सूट बूट की सरकार की काफी चर्चा रही कॉंग्रिस अधेक्ष राहूल गांधी ने सूट बूट की सरकार का हवाला देते हुए सरकार पर किसानों और दरीवों की अंदेखी कारोप लगाया आपकी सरकार बड़े लोगों की सरकार है सूट बूट की सरकार है राहुल गांधी के सूटबूर्ट की सरकार के कटाक्ष का कड़ा जवाब देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा कि निश्चित रूप से सूटबूर्ट सूटकेस की तुल्ला में ज़ादा स्विकार ये है मोधी का इशारा यूपीय सरकार के दोरान हुए घोटालों से था फरवरी 2018 में राजिसभा में पियम मोधी के भाशड के दोरान कॉंग्रेस सांसद रेडुका चौधरी के हसी पर भी भारी विवाद हुआ था मोधी के भाशड के दोरान रेडुका चौधरी जोर जोर से हसने लगी थी विंकया नाइडू रेडुका चौधरी को बीच में टोक ही रहे थे कि मुस्कुराते हुए मोधी ने कहा कि सभापती जी रेडुका जी को आप कुछ मत कहिए रामाएर सीरियल के बाद सभी को ऐसी हसी सुनने का आजसो भागे मिला है इस बार बजट के दौरान आम आदमी को टैक्स लाब में बदलाव की काफी उमीद थी इस बीच जैसे ही कारिवाहक वित्तमंत्री पियूश गोयल ने एलान किया कि 5 लाख रुपे तक की आये पर किसी तरह का आयकर नहीं लगेगा तो एंडिये के सांसदों ने सदन में मोधी मोधी के नारों के साथ मेश थपथपाना शुरू कर दिया काफी देर तक सदन में मोधी मोधी के नारे का शोर गूँचता रहा बता दे कि इससे पहले टैक्स लाग धाई लाख रुपे तक का था मोधी सरकार ने तेश का बजट एक फरवरी को पेश करने की परंपरा शुरू की 26 अक्टूबर 2016 को पियम मोधी ने एलान किया था कि अगले साल से बजट एक फरवरी को पेश किया जाएगा पियम मोधी ने इसके पीछे तर्क दिया था कि इस बदलाव से विकास की युजनाओं को गती मिलेगी मोधी के इस एलान के बाद साल 2017-18 से बजट एक फरवरी को पेश किया जाता है इस साल का अंतरिम बजट भी एक फरवरी को ही पेश किया गया लोग सभा में अपने भाशन में प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने यूपीय सरकार की शुरू की गई मनरेगा यूजना पर सवाल उठाए थे उन्होंने ये कहा था कि इसे कॉंग्रिस के समारक के रूप में याद किया जाएगा और वो उसे गाजे बाजे के साथ बचा कर रखेंगे हलाके अब सरकार ने इसे यूजना के लिए सबसे ज्यादा बज़क आवंटित किया है मोधी सरकार के राज में सोलहवी लोगसभा कामकाच के मामले में बहुत आगे रही माई 2014 से शुरू हुई लोगसभा में 8 जन्वरी 2019 तक 16 सत्रों में 321 बैठे के हुई इस दौरान लोगसभा में 216 बिल लाए गए जिनमें से 200 बिल पास भी हुए सुलहवी लोगसभा में चर्चा के दौरान सांसदों ने 77,365 प्रशन पूछे GST, राफेल और 3 तलाग जैसे एहम मुद्दों पर विपक्ष ने सरकार को कई बार घेरा जिसकी वजह से लोगसभा में कई बार कारेवाही रोकनी भी पड़ी औस तन 70 दिनों तक लोगसभा की कारेवाही स्थगित करनी पड़ी करने एmer पर भी खार जाढ Намला जोदों ने स्थगा कात्या करशा हम मुद्दों तक टे सबस्थ आर ज Okay कर लोगसमा मींग बार पार वोगसभा आरिथ, स्वेशा, ईनुवेशा, भी 앞으로, आरी समॵेशा, तक